मायनों में और सपेरा कौन है?
है?
नाग जो आप बता रहे हैं कमलनाथ।
दिग्विजय सिंह सपेरा और कमलनाथ नाग सपेरे के कहने में आ गए और निपट गए।
सर अपन राजनीति सर राजनीति से हटके
एक चीज, दूसरी बात, ये ये, ये देश के लिए भी, ये दिग्विजय सिंह ने कहा संघ को की दीमक है, मैंने कहा संघ दीमक नहीं, कमलनाथ और दिग्विजय सिंह दीमक है जो कांग्रेस को भी खा गए और कांग्रेस दीमक है जो देश को खा गई।
सर अपन।
प्रदेश के कृषि मंत्री बड़बोले हैं, हमेशा अमर्यादित भाषा का इस्तेमाल करते हैं, नैतिकता का उनको तकाजा नहीं है, अपने कद से बड़े नेताओं के बारे में टिप्पणी कर रहे हैं। कमलनाथ जी और दिग्विजय सिंह जी के बारे में नाग और सपेरा की टिप्पणी कर रहे हैं। अब हम उनके जैसी राजनीतिक शुचिता का तो हम पालन करते हैं, उनके जैसी टिप्पणी तो नहीं कर सकते, लेकिन यदि हमारे नेता के बारे में कोई अपमानजनक टिप्पणी करेगा तो हम उसी भाषा शैली में जवाब देंगे। हम उनकी तुलना एक बंदर की भांति करते हैं, ऐसा बंदर जिसकी कहानी देश भर में प्रचलित है। जब जंगल के राजा शेर को हटाकर एक बंदर को जवाबदारी दी जाती और जब जंगल पर संकट आता है, वहां की प्रजा उनसे न्याय मांगने जाती है, तो वो बंदर उन्हें परिणाम और न्याय दिलाने की बजाय पेड़ों पर उछल कदमी करता है और बाद में बताता है परिणाम भले आए नहीं आए, आपको न्याय मिला नहीं मिला, लेकिन मेरी मेहनत में कोई कमी नहीं रही। तो वो बंदर की भांति काम करते रहते हैं। कृषि मंत्री हैं, किसान ओलावृष्टि से परेशान है, किसान अतिवृष्टि से परेशान है, किसानों को मुआवजा नहीं मिल रहा है, ध्यान नहीं दे रहे हैं, किसान खाद के संकट से परेशान है, बिजली के संकट से परेशान है, ध्यान नहीं दे रहे हैं, घर में सोए हुए हैं। लेकिन राजनीतिक मुद्दों पे, देश भर के मुद्दों पे बयानबाजी जरूर करते हैं, अपने विभाग का कर्तव्य की जवाबदारी नहीं निभाते। उल जलूल टिप्पणी करना उनकी आदत बन चुकी। लेकिन इस बंदर को यह ध्यान रखना चाहिए कि मदारी ने 2008 में भी उस पर नियंत्रण किया था। प्रदेश की जनता दुर्गेश जाट हत्याकांड नहीं भूली है, प्रदेश की जनता अवैध उत्खनन के मामलों को नहीं भूली है, प्रदेश की जनता उनके परिजनों पर हुई जिला बदल की कार्रवाई नहीं भूली है। किस प्रकार मदारी ने उन पर नियंत्रण किया था और किस प्रकार वो बेचैन थे, क्या दुर्गति कर दी थी उनकी, कैसे असहाय हो गए थे, कैसे जगह जगह सहायता मांगने जाते थे, कैसे अपने मदारी के बारे में टिप्पणी करके उसको कोसते थे। अभी बड़ी मुश्किल से उन्हें एक गद्दी मिली है वापस। बेहतर हो वो अपने कर्तव्य का पालन करे, अपने विभाग के प्रति न्याय करे, इस तरह की टिप्पणी से बचे, क्योंकि मदारी का पूरा ध्यान उन पे है। मदारी उनकी हरकतें देख रहा है, मदारी कभी भी नियंत्रण कर लेगा, उनकी उछल कूद को देख रहा है वो। तो बेहतर हो मदारी के नियंत्रण के पहले वो अपने विभाग का काम करके बताएं, जो उनको जवाबदारी मिली, एक महत्वपूर्ण विभाग मिला, उस पर काम करें, न कि अपने कद से बड़े नेताओं के बारे में इस तरह की टिप्पणी करें जिनको देश भर के नेता सम्मान की दृष्टि से देखते हैं। उनके ऊपर टिप्पणी तो ऐसा है कि जैसे आसमान के ऊपर थूकने के समान है, वो थूक उनके ऊपर गिरेगी। बेहतर हो कमल पटेल जी इस तरह की टिप्पणी से बचे, अन्यथा कांग्रेस उसी भाषा शैली में आपको जवाब देगी।
मायनों में।